स्रिमान योगी आदितेनाथ जी, यूपी सरकार में मंत्री, चौधरी उद्वेभान सीं जी, डॉक्टर दीयस दर्मेश जी, संसद में मेरे साथी, प्रफज़र S.P.C. भगेल जी, स्री राजकुमार चाहर जी, स्री हरिद्वार दूबे जी, अन्य जन प्रतिनितिगण और आगरा के मेरे प्यारे भाईयों और बहनों, आप सभी को मेट्रो का काम शुरू होने पर बहुत बहुत बधाई, आगरा के पास बहुत पुरातन पहचान तो हमेशा रही, अब इसमें आधुनित्ता का नया आयाम जुड़ रहा है, सेंकडो वर्सों का इतिहास संजोये ये शहर, अब 21 सदी के साथ कदम ताल मिलाने के लिए तैयार हो रहा है, भाईयो और बहनों, आगरा में स्मार्ट सुविधाये विक्सित करने के लिए पहले ही लगभग एक हजार करोड रुपिये के प्रोजेक्स पर काम चल रहा है, पिछले साल जिस कमांड एन कंट्रोल सेंटर का सिलान्यास करने का मुझे सोभागी मिला था, वो भी बनकर तैयार है, मुझे बताया गया है कि कोरोना के समय में ये सेंटर बहुत उप्योगी सिद्ध हुआ, अब आठ हजार करोड रुपिये से अधिक का ये मेट्रो प्रोजेक्ट आगरा में स्मार्ट सुविधाओं के निर्मान से जुड़े मिशन को और मजबूत करेगा, साथियों, बीते छे सालों में यूपी के साथ ही पुरे देश में जिस स्पीड और स्केल पर मेट्रो नेट्वर्क पर काम हुआ, वही सरकार की पहचान और प्रतिबद्धता दोनों को दर्शाता है, 2014 तक देश में लगभग सबाद 200 किलोमेटर मेट्रो लाइन आपरेशनल हुई थी, साल 2014 के बाद के छे वर्शों में देश में साड़े 400 किलोमेटर से जादा मेट्रो लाइन देश भर में आपरेशनल हैं, और लगभग 1000 किलोमेटर मेट्रो लाइन पर तेज गती से काम भी चल रहा है। आज देश के 27 शहरों में मेट्रो का काम या तो पूरा हो चुका है या फिर काम अलग अलग चरणों में है। यूपी की ही बात करें तो आगरा मेट्रो सुविदा से जुड़ने वाला ये यूपी का सातवा शहर है और इनके बीच एक और बात बहुत विशेश है। देश में सिर्फ मेट्रो रेल नेट्वर्क ही नहीं बन रहे हैं। बलकि आज मेट्रो कोज भी मेक इन इंडिया के तहट भारत में ही बन रहे हैं। यही नहीं जो सिगनल सिस्टिम है उसका भी पूरी तरह से भारत में ही निर्माण हो इस पर भी काम चल रहा है। यानि अब मेट्रो नेट्वर्क के मामले में भी भारत आत्म निर्भर हो रहा है। भाई और भेनों आज के नए भारत के सपने उतने ही बड़े हैं उतने ही विराट हैं। लेकिन सरफ सपने देखने से काम नहीं चलता। सपनों को साहस के साथ पूरा भी करना पड़ता है। जब आप साहस के साथ समर्पन के साथ आगे बढ़ते हैं तो कोई भी बाधा आपको रोक नहीं सकती। भारत का सामान्य युवा, भारत के छोटे शहर आज यही साहस दिखा रहे हैं, यही समर्पन दिखा रहे हैं। बिस्वी सदी में जो भूमिका देश के मेट्रो सहरों ने निभाई उसी भूमिका को विस्तार देने का काम, अब हमारे आगरा जैसे छोटे शहर कर रहे हैं। छोटे शहरों को आत्मंदिर भर भारत की दुरी बनाने के लिए ही अनेक विकास पर बहुत ज़्यादा जोड़ दिया जा रहा है। पस्चिमी उत्तर प्रदेश के इन शहरों में तो हर वो चीज है जो आत्मंदिर भरता के लिए हमें चाहिए।